सूरा मेरे मेज़ पमान तठाण फिर में जिखा पधिंसमादियानी बुद्धन जो 26 अलिपूर रोड है हमारा दिल्ली में उसकी चर्चा करेंगे क्योंकि कुछ चर्चाएं हमें ना चाहे तो वे भी करनी पड़ती हैं और यह जरूरी चर्चा है उसके बाद में में केंसर प्रीव आएगा 26 अलिपूर रोड पर बावा साव अम्मेट कर रहा करते थे 26 अलिपूर रोड एक साधरन सा बना हुआ इस्ट्रेक्टर था मैंने वो structure देखा है जिसमें बावा साव औरिजिनल रहते थे जैसे पुराने समय के structure हुआ करते थे साधहंट सा structure था फिर वहाँ हरियाना के एक सजण जो दिली में दिली यूनिवेस्टी में नौकरी करते हैं उन्होंने उसमें इंट्रेस्ट लिया कुछ और भी लोगों ने इंट्रेस्ट लिया और वहाँ वो हर 5 दिसंबर को रात को जाते थे क्योंकि किसी को नहीं पता कि बावा साव 5 दिसंबर की रात को एकस्पायर हुए या 6 दिसंबर की सुब एकस्पायर हुए और वो जो प्रॉपर्टी थी किसी जैन के पास थी तो वो कहते थे के सरकार इसको ले और इसको इसमारख के रूप में घुश्ट करें उस समय के जो प्रधान मंति थे अटल विहारी बाजपेजी उन्होंने एक महां मीटिंग लगाई थी उसपर संक्रिय गौतम जब मंति थे स्टेट के सेंटर गौर्ण्मेंट में वो भी आए हुए थे हम वहां गये थे वो इस्ट्रक्षर वैसा का वैसा ही था जब वो गौर्ण्मेंट ने लिया जैसा ओर्जिनल था बाद में जो ये गौर्णमेंट आई इसने उस इस्ट्रेक्चर को औरिजिनल इस्ट्रेक्चर को वहां से डिस्मेंटल करके और एक नया आर्किटेक्चल इस्ट्रेक्चर वहां खड़ा किया और उसमें बावा साव अमबेट करके चीजें उसमें इस्थापित की लगाई जो भी आर्टीपिशल होती है क्योंकि औरिजिन तो सारा लगबग खत्म हो गया उसके बाद में जो लोग वहां पांच दिसंबर की रात को काईकरम लगाया करते थे उनको पांच दिसंबर की रात को काईकरम लगाना मना कर दिया उसमें कुछ पारिटी पॉर्टिक्स हो गई, कुछ हमारे ही समड़ आपस में लड़ भिड़ गए क्योंकि इस्ट्रक्चर बन गया, लोग उसमें अपना नाम करना चाहते हैं, नेतागरी करना चाहते हैं उसके बाद में वो पांच दिसंबर की रात का जो काईकरम था, वो भी बंद हो गया गेट लग जाते थे, लोगों ने दरवाजे पर ही मौंबतियां लगा दी पिछले दिनों वहाँ पर जो मंत्री रहे हैं, राइंदर पार एड़ोकेट जब उनका मंत्री पत गया, 22 प्रितिक्याओं की वज़े से एक बहुत धम दिख्षा का काईकरम जो उन्होंने करा था उसकी वैसे तो उन्होंने एक मार्च का काईकरम रखा था और वो मार्च उन्होंने अपने घर से 26 अलिपूर रोड तक रखी, उनका घर पास ही है, क्योंकि इस्टेट गवर्मेंट के जो नेता हैं, उनके घर वहाँ पास ही है वो पराना सिविल लाइन एरिया है, पराना सशिवाल ले है तो हम भी वहाँ गए थे, वहाँ लोगोंने डिमांड की कि 22 प्रितिग्याय कराईए, पर जो उस समय एक्स मंत्री यानि कि राइंदरपार एडवोकेट जी थे, उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा कि जब दिख्षा होती है, तब 22 प्रितिग्याय होती है लोगोंने कहा कि आज 14 अक्टूवर है, बावा साब ने आज ही कि दिन, उस दिन 14 अक्टूवर था, आज कि दिन ही दिख्षा कि लिए कहा है, पर उन्होंने मना कर दिया, तीन चरह हजार करीव आदमी रहे होंगे, और वो सब उनको साहनबूती के साथ में, क्योंकि उन्हो पर छोड़ा 22 पृतिग्या के लिए आये थे, बड़ा जोस था, पर तीन चरह हजार आदमीयों की बात को उन्होंने नहीं माना, और 22 पृतिग्या महां नहीं हुए, 26 अलीपूर रोट पे कहीं भी जो समारक मना है, उसमें 22 पृतिग्या नहीं है, बावा साब की कुछ बात पे 17 सेप्टमबर को जो विस्व करमडे मनाते हैं कुछ लोग, उन्होंने वहां पर करमचारियों के साथ में कोई पूजा वगएरा बेस्मेंट में रखी, चुकि वहां हमाई लोग जाते रहते हैं, किसी को पता चल गया, उसने मैसेज किया, तो वहां जो एक वीडियो जा का वो व्यक्ति हैं, उनके साथ एक दो लोग और हैं, तो वो बता रहे हैं कि यहां ऐसे ऐसे विस्व करमा डे पे पूजा हुई और यह परंपरा बन जाएगी, अब परंपरा बन जाएगी तो फिर आगे इनका धिकार बन जाएगा, वो अपने हिसाब से ठीक कह रहे हैं, और उसमें वो F.I.A. लिखाने लिए बोल ले हैं, जो कारूरी पक्ष है, जो वो करना चायते हैं, अपने हिसाब से वो ठीक करने हैं, बोल ले हैं, वहां और भी जो लोग है, उन्होंने भी मार्मी के नेताओं को भी संपर्क किया है, तो जाइश दी बात है कि वहां वो ल पत के नाम से जानी जाती है, जहां बावा साव अमेटकर का फाउंडेशन चलता था, वहां भी अमेटकर इंटरनेशनल करके उसको बना दिया गया अच्छे तरे किसे, वहां टिकट लगता है, अल्टूरियम बुक कराने के लिए, तो वहां भी शिवरात्री पे किसी ने व वाले लेने वाले हो, कौन को क्यों तो गौर्मेंट उसको चलाती है, गौर्मेंट करती है, और गौर्मेंट के लोग बैठ हुएं, तो जाहिड सी बात है कि हमारे कुछ लोग जो आंदुलनकारी हैं, जो गरम मिजाज के हैं, जो शौर्ट टेमपर के हैं, और जो बहुत ज को कोई ना कोई काम मिलता रहता है कभी हुआ है उनके किसी कारेकरता को सपार्ण पूरम के की थिछा ने तो हमारे जो इधर यूटूबर हैं वो खाली बैठ जाएंगे उनको रोजगार नहीं मिलेगा तो उनको भी काम मिलता है तो छोटी-मोटी घटनाएं होती रहती हैं कराई जाती रहती हैं और वो छोटी-मोटी घटनाएं उन्हें पता है कि ये खुद लोग बड़ी कर हम छोटी करेंगे ये बड़ी कर लेंगे इनकी भावना है भढ़का दो तो ये खुद बड़ी कर लेंगे तो उनको यूटूबर को काम मिलता रहता है वो तिलका ताल बनाके पेस करते हैं कुछ लोग जोस में भाशन देते हैं छोटे समय के लिए शौर्ट टेमपर के कुछ ठीक कह रहे हैं कि और अगर आप उनको कुछ कहों गिये तो कहेंगे कि अनुक्र делать करने के लिए जो सधे सधाय और जो जागृत लोग में सारे समाजों के आप किसी का भी देख़लो सदक पर आंदोन करने के लिए वही आते हैं जो बहुत कर आइस चाह चांते हैं ज जब आपके घरों के और ऑफिसों के आंदरों फेल हो जाएं पर आपका घर का और ऑफिस का को तो कोई अंदरों है यह नहीं स्विफ सड़क के और गलियों के आंदरों हैं यह बात है इसलिए बताए जा रही है क्योंकि समर संग पर्मनेंट सॉलोसन के लिए काम करता है और यह जो शौर्ट टेमपर वाले जो लोग हैं इसलिए नुकसान होता है नुकसान क्यों होता है? नुकसान इसलिए होता है कि ये short temper वारे लोग या त्रॉंत जो करांती करना चायते हैं या YouTube पे आते हैं या जो भड़काऊ भाशनों में सहयोग करते हैं या जो दूसरे जो लोग agenda फैक्ते हैं उसको उठा के उसको बढ़ाते हैं वो बस उसके बाद खतम हो जाता है जैसे आधी में किसी ने कोई मुवंबती जलाई ही वो एक सेक्ट जली और भुज गई बावा साव अम्बेटकर का सम्विधान हम कहते हैं पर वो बावा साव अम्बेटकर का ही सम्विधान नहीं है वो पूरे देश का दुनिया का सम्विधान है और भारत के हर नागरिक को वो सम्विधान सबसे पहली चीज है भारत में रहेगा तो सम्विधान को मानेगा सम्विधान का इज्जत करेगा सम्विधान को तरीके से रखेगा सम्विधान को फाड़ नहीं सकता और अपने घर में फाड़ा ले किसी को ना पता चले कोई दिक्कत नहीं पर साजनिक रूप से पालियामेंट के पास में कोई सम्विधान को हाथ ने लगा सकता और इसी देश के अंदर सम्विधान पालियामेंट के बराबर पालियामेंट इश्रीट के थाने पिस्वात खतम हो गई जो राइस्थान में लड़का मारा गया पानी के उपर सब गए वहाँ पर हात रस के अंदर भी सब गए जाते हैं यह नेता और यह जो तुरंत करांती करने वाले लोग हैं यह उनका रुजगार है एक तरह से क्योंकि वह खाली हो जाएंगे अगर ऐसी की मोःमेंट क्यों नहीं बनी और जिन लोगोंने फ एक कर आए त़्ी वि जिन के खिलाफ करा थे उस फायार का क्या हुआ क्या वो लोग फांसी मांसे तक पहुंचे या नहीं पहुN जेल्वेल में हैं या बाहार है यह कोई अपडेट नहीं आता है मैं इसलिए बता रहा ह हデ nessाने में जो लगे हुए है जिनको तुरंथ पुरंथ सब चाहिए उन लोगों को कि यह नहीं पता रहता कि वह अपना भी नुकसान करTASZ करते हैं और अपनी मुवफ्मेंट का बात खतम हो गई पर किसी ने भी ये नहीं सोचा कि भाई इसका पर्मानेट इलाज क्या है और आखी ये फाड़ने वाले जो लोग हैं की हिम्मत कैसे हो जाती है और हमारी हिम्मत इतनी कम क्यों है कि हमारा जो बात करने का तरीका है उस बात सही काम क्यों नहीं चलता सारे जितने भी सलकों पर आंदों चलाते हैं वो अपनी सुविधा के निवसार अपनी मर्जी से चलाते हैं कैसे चलाते हैं अपनी मर्जी से अपनी सुविधा के निवसार बावा साब की 22 प्रितिग्याए 26 अलीप रोड रूप नहीं है और 26 अलीपुर रोड रोज खुलता है और सब को पता है कि वहाँ बाइस प्रतिग्या नहीं है और यू बावास आपकी बाइस प्रतिग्या हैं उनके साहित्य का हिस्सा है उसको गाते सब हैं पर मुवमेंट नहीं बनी आज तक कि बावस आपके 26 अलीपुर रोड से 22 प्रतिक गयां क्यों गायम हैं क्योंकि मुव्मेंट नहीं बनाते हैं मुव्मेंट में मिलेगा क्या ना तो चेरा चंपके का ना ना कुछ चंपके का बस बोलकर निकल जाते हैं वैसे ही जो विस्व कर्मा डे पे यहां पूजा हुई और जिसका बात का बतंगड़ा बनेगा और बनाया जाएगा और इस पे सब लोग काम करेंगे उनको इतना जानकारी नहीं है या जानकारी है तो वो समझ नहीं चायते कि पूरी दुनिया में जो मैनमेड रूल्स हैं यानि मनुस्य के द्वारा बनाये हुए जो सिस्टम है जिनको हम धरम बोलते हैं या जिनको हम रिलिजिन बोलते हैं या जिनको हम मजब बोलते हैं वो सारे के सारे सिस्टम पॉलिटिकल रूप में ढ़ल चुके हैं, वो तरसल पॉलिटिसाइज हो चुके हैं, उनका राजनीती करण हो चुका है, वो व्यक्ति के उत्थान के लिए नहीं है, ये बात काफी पहले से है, इसको आसानी से समझा जा सकता है, और भारत के परिपेक कोई धर्म नहीं था, कोई रिलिजन नहीं था, लोग यहां प्राकर्तिक जो मत है, यानि प्राकर्ति को, नेचर को, पक्ति को माना करते थे, उसके अनुसार अपना जीवन यापन करते थे, और उसी के उतार चड़ाप को मानते थे, और उसी के उतार चड़ाप से समझते थ तिन यानि प्रक्ष्ती कै उतार चृट्वीं क्या मौसम है जानवर क्वाउं पर यह सब भाते हैं आब फैरे पानी कहा है यह प्राराकर्टिक चीज्ञों के लोग मानते थे आप कह सकते हैं कि यहीं कि वो पूजग थे यानि मानने वाले थे तो भारत में जो लोग बहार से आए वो अपने साथ में religion लेके आए धर्म लेकर आए तो जो व्यक्ति अपना culture अपना religion अपना मत लेकर आता है उसको अगर पर्मानेंट राज करना है उस जगे पर देश में तो वहां के लोगों को लगातार लगातार गुलाम बना के रखना होता है अगर लगातार लगातार आप उनको मानसिक रूप से गुलाम नहीं बनाएंगे आर्थिक रूप से गुलाम नहीं बनाएंगे कल्चर के रूप से गुलाम नहीं बनाएंगे तो आपके जो जीता हुआ एरिया है जो आपने महाराज किया है जो आपने महाराज पाया है सत्ता पाई है जैसे भी लड़के मरके जैसे भी वो कायम नहीं रहेगी वो चली जाएगी इसलिए जब यहां बहार से लोग आए जिनको हम वमन बोलते हैं हमने नाम दिया वमन तो वो अपने साथ जो लेके आए उन्होंने अपने जैसे मत में बनाने की कोशिस की लोगों को क्योंकि अगर हम किसी को अपने मत में ले ले यह हम किसी के घर में साधी क लेते हैं तो दोनों ही केसों में विरोध खतम हो जाता है मालो समलों ने आपस में साधीआं कर ली तो झाली खतम हो जाएगा अगर समणों ने वम्लं की कल्च और वम्लों में स्वाण मानित व्रूद कर दी न Nether खतम हो जाएगा यानि कि आप अगर किसी का मत मान लेते हैं या किसी के घर में अपनी रिस्दारी कर लेते हैं तो वरोध खतम हो जाता है इसलिए जितने भी शाशक होते हैं जो जीतते हैं एरियाओं में जो कबजा करते हैं किसी भी तरह से या इन्विडर होते हैं घुस्पैटी होते हैं या दूसरे देश पर आते हैं वो कोशिस करते हैं कि वहां की कल्चर में रम जाएं उनके लोगों से शादी कर लें ब्या कर लें और अपने मत को उन में मिला दें या उनके मत में मिल जाएं ताकि विरूद ना कम हो विरूद कम हो जाए और मामना खतम हो तो लड़ा ही ना हो वैसे ही सारे सासक करते हैं यहां जो अरब से लोग आए वो अपने साथ जो कल्चर लेके आए उन्होंने वो मजभविया कल्चर यहां के लोगों को दिया यहां के लोगों ने अडॉप्ट किया जितने जितने लोगों ने अडॉप्ट करते चले गए उनकी कल्चर को उतनी संक्या बढ़ती गई, उतना ही विरोध कम होता गया, और उतना ही शाषन करने का समय बढ़ता गया, अगर यहां के लोग उस कल्चर को अडॉप्ट नी करते तो उनकी संक्या मैं ऐसा कम रहती, तो उनको शाषन करने में बहुत दिक्कत आती, वो जल्द तोनों ने यहाँ लोगों को इसाई बनाया, इसाई मत बनाया, अपनी भासा English फैलाई अपना कल्चर, अपना रहंसें, अपना कोट पैंट, अपना टाई अपने साजों सुविधा लेका आए थे वो तोनों ने सुविधाय दी, अपनी कल्चर दी, Bible दी, इसाही बनाए ताकि उनका साथन जादा दिन तक रुके seram और उनके विरोधी कम रहे हैं को कि अगर इसाही हो जाएंगे तो इसाहीों को अंग्रिज कहेंगे तुम भी साही हो, हम भी साही हो función तो विरोध मत करो तो विरोध नहीं करेंगे इसलिए जितने भी religion वाले लोग हैं या मत वाले लोग हैं या जितने भी मज़ब वाले लोग हैं वो किसी भी country में जहां भी जाएं वो कोशिस करते हैं हम अपने सारों की संखिया यानि head की संखिया बढ़ा लें अपने लोगों की संखिया बढ़ा लें इसलिए मतों का अंतर होता है और इसलिए मतांतर होता है और इसलिए लोगों से कहा जाता है कि आप हमारे मत में आ जाओ और इसलिए लोग अपने मत की तारीफ करते हैं तरसल मत में कोई नहीं लेकर आना चाहेता जन संख्या बढ़ा रहे हैं वोटो की संख्या बढ़ा रहे हैं, बहुमत बढ़ा रहे हैं, बहुमत बढ़ाने के लिए मत में ला रहे हैं, उस मत में क्या है, क्या नहीं है, उसका जिक्र नहीं है, वो कोई कोई इंट्रेस्ट हो उसमें, तो जा सकता है, और जिसको इंट्रेस्ट नहीं है, वो नहीं जा स थे उनमें मिक्सिंग होईए उनको एडॉट उनको आपना मिलाया पृण उनको का काम खतम किया फिर उसमें भी चमतकार डालने कोछ की कुछ कहानियों मैं चमतकार डाल दिये फिर उनके मतों के जो जानगार लोग उनको भी फिर गौड जैसा दर्जा देनास को किया, उनका अफ्तार बना दिया, क्योंकि सिस्टम ये कहता है, कि या तो हमें मिल जा और या हमें अपने में मिला लो, या दोनों काम कर लो, उससे वरोत का मोगा सासन तेज चलेगा, सासन देर तक चलेगा, इसलिए दुनिया के अंदर जितने भी लोग सत्ता में होते हैं, ये एक प्राकर्टिक बात है, नेशनल बात है, कि वो देश को या राज्ये को, या जगे को, यहां तक की परिवार को भी, यानि परिवार में भी जो खाने कमाने वाला वेक्ति होता है, उसकी चलती है, उसका मत चलता है, तो मत में ढ़ालते हैं, अपनी जन्सक्या बढाने के लिए अपनी सुरक्षा के लिए ताकि उनका विरूद कम से कम हो और उनके मत जैसे लोग ज़्यादा होंगे तो उनकी बात चलेगी तो वह सुखी रहेंगे ज्यादा देर तक रहेंगे इसलिए जो भी सत्ता में आएगा जो भी सासन में आएगा वो अपनी मत के बात करेगा इसलिए जितने भी प्राकर्टिक चिन्न थे इस्तूप थे बुद्ध से पहले इन इस्तूपों को इन चिन्नों को और जो पंजाम में टीले मिलते हैं और जो इधर उत्तर प्रदेश में जो उची उची पहाड़ियां ठीली मिट्टी की मिलते हैं या इन्टों के मिलते हैं जिनको इस्तूप बोलते हैं थूप बोलते हैं या जिनको चिन्न बोलते हैं धम के वो बुद्ध से पहले के भी है क्योंकि बुद्ध ने बताया है कि थूप ओपे इस थूप ओपे जाते चैते ओपे जाते रहना चाहिए यह उन्होंने बताया है इसका मतलब उनसे पहले भी थे महापुर्सों के और बुद्धने कहा है कि अगर जीवित रहना है सब को खटे रहना है तो अपने चैतेयों पर जाते रहना चाहिए और चैतेय बनाते रहना चाहिए चेतिया मतलब चेतना योग है चेतिया बोलते हैं इनको चेतिया मतलब जहाँ आपकी चेतना जागे चेतिया योग वो जग है इनको चेतिया बोलते थे तो वहाँ जाते रहना चाहिए जिनको आप आज के समय तीर थिस्तल बोलते हैं तो वो जो सिस्टम था उस समय का वो बुद्ध के बाद भी जारी रहा और असोक के समय तक आते आते थूपों की और इस्टोपों की और चैतियों की संख्या 84,000 हो गई और पूरा महा भारत बौद में हो गया तो वो 84,000 जो थूप रिस्टूप थे जिनको बाद में मंदर के नाम से बोला गया मंदर मतलब जहां मन का दर्द दूर होता है और मन का दर्द दूर करने वाले दो लोगों के नाम प्रमुकाते है महाविर जहन का नाम थोड़ा आता है क्योंकि उनका पचार पचार जादा नहीं है उनके लोग भी बहुत थोड़ी से हैं पर बुद्ध के मंदर बहुत हैं बुद्ध के मन के दर्द को दूर करने वाले जगे यानि विपसना साधना करके मन के दर्द को मन को ठीक करने वाले बहुत सेंटर है इसलिए जितने भी आपको मिलते हैं आज के समय जिनको आप मंदर बोलते हैं पुराने खासतोर से वो उसी समय के रहे हैं पर आज वो बुद्ध की कल्चर के नाम से या प्राकर्टिक कल्चर के नाम से या समण कल्चर के न आप भी चला गया, तो संग चला गया, तो लोग गरीब होगे, तो भूके मने लगे, तो हार गे, तो भूका आदमी मन का दर्द दूर नहीं करता, वो पेट का दर्द दूर दूर करता है, उसको पेट दर्द होता है, तो पेट का दर्द पहले है, ये तो बुद्ध ने भी ब बताया है कि भाई भूके भजन नहीं हो भूके से संगति नहीं होती यह Mm आज भी है, आम जो संगती लगाते हैं, दो बजे के बाद आप बठा के देख लो, दो बजे के बाद हमारे लोगों के दिमाग में हम क्या बोल रहे हैं, वो नहीं आता, फिर पेट दर्द होता है, तो पहले पेट दर्द ठीक होगा, तब मन का दर्द दूर होगा, ये बुद तो भूके रहने पे हादे खाने पे आगे पिर आधे पे आगे प्रने हिग neo जमास को पर तब म exempl कि आखे हैं nossos गिना जुक के संबाएं वहादु में ही में और क्या क्या दिर्ण आप गिना दोक्रा जब घब पर कि मिद्ध Engineering determines tuna क्या तो कौन मौक प्राप्त करेगा मौक तो सरीर प्राप्त करेगा जब सरीरी स्वस्त्य नहीं है तो मोक किसको प्राप्त होगा तो पहला ग्यान सिद्धत devotion को मिल गया जो बहुत जिरूरी था जिससे वो समझ में आयर बुद्ध बने पर यह तैह है कि मन के दर्द दूर करने के जितने सिस्टम बनाए असोक ने जब असोक का सासन चला गया और हमारे संग तूट गया और यहां से बौद्धो की culture रूल्स बदल गये कुछ mix हो गये कुछ खतम हो गये कुछ बूल गये कुछ दबा दिये कुछ अलग अलग हो गये मंदरों के सिस्टम भी बदल गए फिर मंदर हैं तो आज भी मंदर पर मंदर के अंदर कुछ और होने लगा क्योंकि जिसकी सत्ता होती है जिसकी पावर होती है उसकी कल्चर आती है तो आगी कल्चर तो उसमें कोई दिक्कत नहीं और फिर उनकी कल्चर चली गई क्योंकि फिर बाद में मुसलिम आ गए तो मुसलिमों ने वो मंदर तोड़े हमारे मंदर थे सारे सम्डों के थे वो तोड़े और बुद्द को युन्होंने बुद्ध कहा बुद्ध परस्ती यानि के मूर्थि पूजा क्योंकि इसलाम के अंदर 103 बुद्ध तोड़े गए थे 103 मूर्थियां तोड़ी गई थी काबा के अंदर मौम्मद साब ने वो साफ करा दी सारी क्योंकि मूर्थि पूजा का जो चलन था वहीं से आया पूरी दुनिया में मूर्ती पूजा का चलन येजरुसलम से आया है वहां से काबा से निकाली गई है मूर्तिया हमारे यहां नहीं होती थी हमारे यहां तो वहीं से आई है बेड़ चाल तो वो जो सिस्टम था सासारा का सारा वो बुद्ध परस्ती उन्होंने देखा कि लोगों ने क्योंकि जब तक यहां बुद्ध की स्टेश्च बनाई हुई थी तो उन्होंने वो तोड़ दिये और कुछ टूटे कुछ नहीं टूटे जहां तक क्योंकि उनके संख्या जादा नहीं थी जो वहां से मुस्लिम आए या जो लड़ा के आए या जो मुगल आए जो भी आए उनकी संख्या जादा नहीं थी इसलिए भारत बहुत विसाल है नहीं पहुँच पाई सब्जी गयता है और उन्हें को जरुत भी नहीं थी उनका काम चल गया और उसके बाद जब उनकी सत्ता गई जब उनकी सत्ता थी तो भासा भी यहां पर उर्दू चलती थी अर्वी चलती थी फार्स ही चलती थी और यहाँ फेस्टिवल भी उनके बहुत जोड़ सोर से मनाय जाते थे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने इसलाम अडॉट कर लिया क्योंकि सत्ता थी सत्ता के साथ लोग चलते हैं बदल जाते हैं और जब सत्ता अंग्रेजों के पास आई तो इसलाम गायब हो गया जो राजय करमचारी इसलाम थे वो गायब हो गए उर्दू खतम हो गई धीदिरे इंग्लिस आ गई कपड़े बदल गए जो पहले सल्तनत हुआ करती थी फिर वो सल्तनत से नाम बदल गए फिर वाइसराय हो गए हर चीज बदल गई रहना, खहना, पीना तो शब्ता के साथ बहुत तो बहुत साथ लोगों अरीज भी होगे, शथाए १ी होगे तो चली की सथा तो सथा जाने के बाद में बावसाब को तो यह समझ थी कि ये कैसे बदलता क्ये से नहीं इसलिए उन्होंने तो प्रमानेंट एलास दिया कि आपको पराणी कल्चर समड़ धम में जाना है, और समड़ धम को उन्होंने बहुत धम के नाम से बताया उस समय, पर हमारे लोग बुध को मजब समझ के काम करते हैं, इसलिए जीत नहीं पाते, अगर वो बुध को समड़ कल कबीर साब भी उसी मत के हैं समन मत के हैं बौद साब भी उसी समन मत के हैं रविदाजी उसी समन मत के हैं और अगर वालमी जी का नाम ने तो तो ज़ता तत्य काड़ जाते हैं क्योंकि उनको तो ब्रहमला बताय हुआ है पर लोग तो वो समन है सारे अब लोगों से मतलब रखो आप पर नहीं रखते उससे failure होता है उससे चीज़ें खराब होती है यह अलग-अलग मत चलते हैं अलग-अलग तो आज के समय जो government है अब वो अपने हिसाब से अपने मत के हिसाब से काम करेगी और उन्होंने जो काम किया है जो प्रचार किया है जिस प्रचार के दंपे आए ह अगर वो वही काम नहीं करेंगे तो अगली वर कैसे आएंगे और सत्ता में सबको बने रहना है अरे जो विपक्ष लड़ता है वो भी तो सत्ता में जजाने के लिड़ता है और जो लोग हैं वो भी तो सत्ता में जजाने के लिड़ते हैं तो सत्ता में जाने का रास्ता लोग अगर मालो बावा साव अम्मेट करके इस मारकों का चाहे वो महू है चाहे वो 26 अलीपुर रोड है चाहे वो पंदर जन्पत है चाहे वो बौद गया है चाहे वो कोई और भी है चाहे वो किसी और के भी समणों के मत हैं अगर उनका वो अपने हिसाब से चेंज करते हैं बदलत करते हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते भाई और चीखने चिलाने से तो बिल्कुल कुछ नहीं होगा क्योंकि चीखने चिलाने से आप अपनी कमजोरी बताते हो आप चीखने चिलाने के मुकाम को नहीं पहुचाते अगर सम्मिधान फटा है तो पूरे देश का था पर चलो अग तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसको पूरा नहीं कर सकते अधुरा काम करने से क्या होता है कि लोगों में मायूसी चाती है पर ये बास समझते नहीं है समरसंग ये बास समझता है तो समरसंग ये कहता है कि काम पूरे हो सकते हैं और ये सारे एजंडे जितने भी हैं वो पू पुरा है पर आप अकेले-अकेले करोगे अकेले-अकेले निता बनो गे आप समाज को इंक एक्टा करने के लिए समड़ें इंक कम नहीं करोगे आप सबसे पहले बहाग वे यूटीव पे के मैं सबसे पहले बोलूँales का इसका कांदुरन बता दो ले देखे आपके पास में एक 2 April 2018 की घटना है उसमें भी पूरी अप्राइल सफल नहीं है हम वो भी दूसरे के हाथ में हैं मिल गया तो ठीक है नहीं मिल गया थे अंदुर्ण बड़ा था संग कांदुरूं था इसलिए सफलता मिली पर पूरी नहीं मिली तो जितने भी इस तरह के लोग हैं जिनको काम मिलता है और वो काम पकड़के चल देते हैं दूसरों के परचार परसार में और उनके एजन्डे में उनको ये सोचना चाहिए कि पुराने सिस्टम में उन्हों लोगों ने सारी कल्चर बावसाप के हिसाब से काम चलना चाहिए अगर आपको लगता है कि बाववसाब के हिसाब से काम चलना चाहिए अगर आपको लगता है कि सम्विधान के हिसाब से काम चलना चाहिए तो सम्विधान ये कहता है कि आपको इखटे होना पड़ेगा आपको एक कम से कम 50% लोग इखटे एक तरफ रखने पड़ेंगे भाउमत में तब जाके आप कुछ भी कर सकते हो फिर आपको कहीं रोने की चिलनाने की जोट नहीं है आप समझो इस बात को कि जो सत्ता में होते हैं और जो सिस्टम को चलाते हैं उनके मत के वरुद्व में अगर कोई चीज आती है तो वो उसको ठीक कर लेते हैं जो सिस्टम उनके पास होता है आप क्या करोगे आप उनके सिस्टम में कोई अर्जी लगाओगे कोई परजी लगाओगे कोई कोट में जाओगे कोई कचरी में जाओगे किसीифसर से खुसाम्त करोगे पर ये सारे के सारे सिस्टम है वो चलते तो सत्ता से हैं जो सत्ता सीन होता है वो अपने मत के वुरुद में कोई काम क्यों करने देगा और क्यों करना चाहिए उसे उसका तो मत चला जाएगा उसके तो लोग तूड जाए गे तो सत्ता में नहीं आएगा उसको सत्ता में बने रहना है इसलिए 26 अलीपूर रोड को अगर आपको इसका पूरा इंजाम करना है इसका पूरा सॉलिशन करना है या पंद जन्पत का करना है या महू का करना है या और जो मंदर हैं उनके करने हैं या और जो चीज़ें उनकी कर से अमबेट करके सिध्धात नहीं बदलते बुद्ध की मूर्ती तोड़ने से बुद्ध नहीं खतम हो जाते वह फैल गए वह पूरी दुनिया में चले गए इसलिए मूर्तियों में पूजा पार्थों में इसमें अगर पर्मानेंट कुलाज होता तो इतने दिन से पूजा प अज जह होगा कि यह पुराने समनों के सिस्टम हैं पर बताये जाये कि सारे सब्स नोग सिस्टम है तो समझने वाले को भी इतनी समझ होनी चाहिए क्योंकि केभार हम बताते हैं कि रिपाल संय है जैसे और गणश चतूर्टी है अब ये गणे चतूरती जो कल्चर है ये वप मंगल से आई हुई है अब वप मंगल पाली का सब्ड है वप माने होता है बीज बोना और मंगल माने होता है अच्छा जिसको हम सुब बोलते हैं बड़िया बोलते हैं तो बीज बोने का काम आरंब होता है आज से लोग बीज बोने का चुकि अब फसल आने वाली है रवी की तो उसका बीज बोते हैं जो बोके देखते हैं गैहूं बोके देखते हैं कि उपजेगा या नहीं जो पिछले साल बीज बचा के रखा था वो उपजेगा या नहीं इसलिए उसको जो चोटा से बटन है उसमें मिट्टी डालके और उसमें डालते हैं कि इसकी कितनी पैदावार होगी कितनी होगी कई बीज खराब तो नहीं हो गया है कभी ऐसा नहों कि हम खेत त्यार करें उस अपने छोटे से बटन में उगाया है उसका क्या करेंगे और दोबारा तो लग नहीं सकता रवी की फसल ऐसी होती है कि जो दाना जहां लग गया वो वहीं जमेगा आप उसकी पौद नहीं लगा सकते वो दाना लगता है पौद और जितनी भी चीज़ें उनकी लग सकती है पर इसकी नहीं इसलिए उसको विसरजित कर देते हैं विसरजित मतलब है कि उसको जमा देते हैं कहीं देखते रहते हैं कि क्या क्या नहीं तो इसलिए उसको नदीम के आसपास में जहां पानी मिलता रहा है वहाँ छोड़ देते हैं ताकि वो जो पौद है वो खराब नहों और जो जम सके जम जाए और जो उग सके उग जाए ये वप मंगल उतसफ फेस्टिवल बुद्ध के समय से है 11 साल की उमर में जिक्र है बावा साब की किताब में कि वो एक जामुर के पेड़ के नीचे बैठे हुए विपस्णा कर रहे हैं के खेत में हल चल लाए और वप मंगल उतसफ चल लाए तो इसलिए बार बार बोलते हैं कि वपा मोरिया जल दिया मोरिया मतलब मोरिया जो लोग है जो समड मोरिया लोग है मोरिया लोग है उनका वप मंगल जल दिया आए ताकि बीज बोने का काम जल दिया है क्योंकि फसल चा हो. गण के पती थे तो बीजबोने का festival था बीजों को विसरagn करना था बादों को विसरजन करना था और कहां राजा की विसरजण कर दिया और हमारा तो जो हाती की है पर हम इन बातों को बताते हैं तो इनको समझने के लिए दिमाग खुला होना चाहिए क्योंकि कल्चर सारी भारत की है बाहर से लोगों के पास कल्चर नहीं है उनके पास कल्चर होती तो वो आते क्यों इधर उनके पास कोई culture नहीं है, उनकी तो यहाँ भुक्मरी रही है, उनकी एरिया बहुत ठंडे रहे हैं, रेतीले रेगिस्तान रहे हैं, पानी नहीं मिलता उन एरियाओं में, जानवर नहीं मिलता, और यहाँ तो भरे पड़ें, इसलिए culture यहीं जहाँ ज्यादा लोग होते हैं, नहीं loot mark बोलते हैं, loot mark culture में नहीं आती कह सकते हैं कि उनका भी तरीका ये है, loot mark का negative है culture है negative है, बोल सकते हैं पर culture जो आती है positive word है, तो positive word के हिसाब से culture अच्छे के लिए इस्तमाल होती है loot mark के लिए क्या बोलेंगे तो वो जो system है 26 अलीपूर रोड पे वो जितने लोग हैं अब लगेंगे काम पर सारे सारे काम मिल गया, यूटूबर को दो पैसे मिल जाते हैं वो भड़काओ भड़काओ वीडियो बनाते हैं तो एक हजार अगर एक लाख अगर आदमी देख लेता है यूटूब को तो लगबख हजार से लेके और डेड़ हजार तक रुपया मिलता है तो किसी का अगर भड़काओ वीडियो चल गया और 10 लाक लोग ने देख लिया तो उसका पन्द हजार रुपया बन जाता है पन्द हजार रुपय बहुत है अगर एक वीडियो से मिल जाए ऐसी अगर चार भी चल जाए तो तंखा बन गई तो रुजगार है उनका पर भढ़काने से नुकसान कितना होता है फाइदा तो कुछ नहीं होता कोई साभी यूटूबर या कोई साभी यूटूबर पे जो भढ़काओ भशन देने वाले जो लोग होते हैं वो कभी ये नहीं कहते कि अगर हम सारे खटे हो जाएं तो हमें भढ़काओ भशन देने की जोती ना पड़े हम सारे खटे हो जाएं तो ये यूटूबर जो दो दो पैसे के लिए लड़ते हैं इनको गौर्मेंट से इतना पैसा मिल जाएगा इनकी गौर्मेंट में नोगनोखी लग जाएगी क्योंकि समणों की पतकार ही कितने हैं पर वो परवानेंट लाज पर बड़े लाज पर काम नहीं करते क्योंकि हैं तो गरीबी भी एक लाचारी होती है जिससे कि उनको प्रिश्ट करना पड़ता है उनकी तो मजबूरी है भाषन देने वालों की भी और भाषन लगाने वालों की भी यूटूबर की नेताओं की पर बाकी जो लोग हैं उनकी क्या मजबूरी है उनको तो यह कहना चाहिए कि भाई ये चीज़े छोड़ो ये चीज़े चलती रहती हैं इन चीज़ों में दिमाग मत लगाओ अगर द व्यक्ति को फॉन किया मैंने का वही आपने फोटो डाले हैं ये फोटो किस चीज के हैं के रहे जी भंते सुमित रत नहें वह रत बनाया है उन्होंने सम्विधान बाटे हैं तो मैंने बाटे कैसे बाटे तो पता नहीं तुम गए बहां के रहा हां तुम्हारे फोटो है हा चाल सम्मिधान से बार्टने से क्या होगा करीं सम्मिधान पड़ते हैं सम्मिधान ज्र کی बांट जाफर में बाट दूरा हुआ मैं का बताब होगा आप से बाद मैं बताऊंगा मुझे पूरी जानका कि मैं इसने पर अलग-अलग भीड बड़्य है ना वह नुक्सान daik है जबtrl वह है कि सारे लोग सोचने वाले नहीं होते हैं 大घ व्यक्ति अलग-अलग्पोर्टर ले घूम रहा हैं और जाकतल स्वूटर नहीं फिला रहा है अंद विश्वास फिला रहा है जब कोई किसी के अपने सपोटब को लेके घूमता है और जिसको यह नहीं पता के समयृफहान बाटने से क्या होगा, क्या सम्विधान है, क्या इसमें लिखाया, क्या क्या ने लिखाया, तो ये सपोर्टर अंदभक्त हो जाते हैं, और ऐसे अंदभक्त सपोर्टर पूछते नहीं कुछ भी, और कहते कुछ नहीं है, वो अलग-अलग-अलग-अपना जो मास्टर होता है, जो उनका मालिक होता है, उसकी कमांड मानते हैं, मास्टर उनका दिमाग कुईते से बंद कर देता है, उससे क्या होता है, उससे ये होता है, कि ये छोटे छोटे जो घेरे हैं, छोटे छोटे जो दायरे हैं, हम इनी में फसके रह जाते हैं, पहले जातियो तो बड़ा काम परना पड़ेगा और अगर बड़ी समस्या में बड़ा काम नहीं किया तो फसके मर जाएगे जैसे जाल होता है अगर जाल बड़ा भी तो क्या हुआ काटना तो पड़ेगा इसलिए यहां समझ संग के अंदर जितने भी लोग आते हैं उनको यह रिक्वेस्ट समझ के देखिए क्या 29 लाग संग्टनों से हमारा कोई भला हो सकता है क्या जो अलग अलग लोग लड़ते हैं अलग अलग लोग रहते हैं उससे भला होने वाला है क्या एक घटना घटी है तमिलाडू में एक घटना घटी है महराष्ट में एक घटना घटी है दिल्ली में घटना घटती है पंजाब में एक घटना घटती है बिहार के अंदर एक घटना घटती है पश्ची मंगाल के अंदर इनके लिंक नहीं आपस में लोगों को यह पता है कि इनको कहीं पीटलो कहीं दबोचलो इनकी कोई आवाज ने आने वाली है और अगर थोड़ी बहुत आव उन पर होती नहीं है, इसके उधारन है पूरी दुनिया में, आप अपने आसपास देख लो, कि महले में जो सबसे दवंग फैमिली होगी, वो इखटी रहती होगी, वो किसे नहीं दबती, वो दबाती है सबको, आप शेहर में देख लो, कि जो कुछ 10-50 रोग इखटे होंगे, वो दबाते होंगे पूरे सेहर को, उनको कोई नहीं दबाता, आप देख लो कि पूरी दुनिया के अंदर, जहां ज़्यादा देश इखटे हैं, उनको छोटे देश जो इखटे हैं, वो दबा लेते हैं, दुनिया में आज के समय फिर वो वार थी, जिसको अमरीका और यूएसे वार बोलते थे, उसका फिर समय आ गया है, पहले वो कोड़ वार में बदल लगी थी, अब वो ओपन वार में बदल लगी है, वो युद्ध हो रहे हैं, तो वहूमत का जनसंख्या का असर जब देश तक को होता है, देश को भी ज़्यादा देश चाहिए अपने समर्थन में, तो हमारे नेताओं को, हमारे लोगों को ये जरासी बात समझ में क्यों नहीं आती, क्योंकि हम उनको चंदा देते हैं, उनका काम चल जाता है, वो बहुत बड़े चलते हैं, एक व्यक्ती जो लेख लिखता है, बुद्धिमान अपने आपको कहलाता है, उसके फेस्बुक पर लेख आते हैं, अब तो वीडियो भी बनाने लगा है, तो उसने वीडियो बनाई, मेरे को फॉन किया, वो एक संख्धन बना रखा है, जिसको मिसन 21 बोलते हैं, M21 के नाम से, उनका एक काईकर्म लगा, मैंने उनसे कहा, रहे भाई, तुम तो इतने समदार लोग हो, लेख भी लिखते हो, समदार की बात भी करते हो, तुमारे जो संख्धने, उसमें तो आईएस और PCS भी कुछ लोग जोड़े हुए हैं, मैं सुना है, डॉक्टर हैं, सब गुद्धी जी भी हैं, तुम भी अलग काम करोगे, ये समर्संग को देख लो, इसमें कमियां बता दो क्या समर्संग में, और अपना M21 बता दो, और बैठके बात कर लो, जो ठीक लगता हो, इखटा कर लो, इधर समर्संग के लोग आ जाएंगा, अधर तुमारे M21 के आ जाएंगे, फिनो ने, वो, जू मेने कहा भी तुमारा फेट वेट को बात करा दो इसे, उग कहता है जी, आप जो कर रहे हो, आप करो, वो भी ठीक है, जो हम कर रहे हैं, वो भी ठीक е, अरे ब가지 recommend कि तुम काही के बधी है, तुम क्या मिसने moment चलाँगे, अगर समण समण साथ बैठने को त्यार ना हो हम बात करने का इन्विटिशन दे रहे हैं आपको और आपको क्या हम तो सब को दे रहे हैं अगर आप बात करने लाइक भी नहीं हो और आपकी सोच इतनी है कि आप बात करो तो आपको डर है कि आपका संग्ठन ना खतम हो जाए तो ऐसा संग्ठन क्यों चलाते हो का संग्ठन जो समढ़ संगे उसको खा जाएगा तो खा जाओ तो कम से कम समढ़ संग को पता चल जाएगा कि वो कितना कमज़र कितना नहीं है पर होना तो एक ही है ना अच्छा तो यह रहे रहेगा कोई किसी को खा जाओ कोई किसी में विले हो जाओ पर एक हो जाओगे तो ज 2024 में पूरी ताकसर लगा हुआ जाए वो 3 है जाए वो 2 है जाए देड़ है जाए पौना पवॉआ है पर हर इक को यह लगता है कि अब जो चुनाव आने वाला है साई लोग उसी को प्रधानमंति बनाने वाले है और प्रiveness बनता है जो सौ साल तक मेंद करता है हूरे हिष्टूरまだ कब यूझे से स्टार्ट हुई और कब प्रिधानबंती լनने चुरू है और प्रिधानमंती बनते हैं उन्होंने सिस्टम कब बनाया और कब जाकरente बनت करक्षेह और हमारे लोग तो यूटूब पे दोग गाली दे के प्रदानमंती बनने के सपने देखते हैं यूटूब पे और जो बुद्धी जी भी जिनको बोलते हैं जो खास सोर से यूनिवेस्टी में पढ़ाते हैं क्योंकि उनको छूट है वो कुछ भी बोल सकते हैं वो कोई भी नियत अगरी कर सकते हैं वो राजय जितने भी हैं यूनिवेस्टी में हमारे जो लोग है वो गोल गले की कमीश पहले लेते हैं और उनका यह की सपना है MP तो बनने पाएंगे पर राजय सवाँ पहुंचने का फुल सपना देखते हैं कोई पहुंच जाता है तो उनका सपना और दर्द करता है हर व्यक्ती गवराने का नहीं है क्योंकि एक अकेला सिध्धत गौतम जिसकी सोच से भी परे था जिसने कभी नहीं सोचा कि वह कोई परिवर्तन कर सकता है क्योंकि वह जानता था कि अकेला व्यक्ती परिवर्तन नहीं कर सकता पर हिम्मत नहीं हारता घर से बहार निकाल दिया संग से बह लगा था कि प्रधान मंत्री बनना है या विस्वगुरु बनना है या राजा बनना है या क्या बनना है ये सोच के बना के दुख दूर करने हैं पहले अपने करने हैं और जब अपने आगे दुख दूर होगे समझ में आ गया तो फिसो चाज़ औरों के भी कर देते हैं तो औ पद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द खिलादियांनों के सिद्धाद्धूर। इसलिए सिधत्ध गौतम से बुद्ध से म pursuit करना चाहिए। दॉक्टर हम descriptive से मेहनत करना सीखना चाहिए। कभी वो लिखें ने समुन्छा के आज अगर वो डॉक्त उप जले पर आज उनके नाम का ख्याथी पूरी दुनिया के अंदर है, जो चला गिए उसे क्या पता रहता है? पर काम उन्होंने सिददत से किया, काम उन्होंने महनत से किया, और जूनने का ये काम किया, लोगों को समझनाे काम किया तो भूल जायं बागी बात हैं कि क्या है क्या Ьक्या नहीं है हमारे पास में वो Firmula है जो हमें हमारे महा पुर्सों न दिया हुआ है कि अगर हम काम करेंगे और इखटा रहेंगे और इखटा करने का करेंगे तो सफलता आएगी ही आएगी ऐसा हो सकता है कि हमारे मनने के बाद आए पर आएगी जरूर और ऐसा भी हो सकता है कि अगर हमने ज़्यादा मेहत कर दी तो हमारे जीते जी भी सफलता दिखाये दी और सफलता तो जैसे काम करते है वैसे आती है और ये क्या कम सफलता है कि आज के समय जह हम संगती लगाते हैं तो हमाँ परिवार जैसा माहौल हो रहा है और लोग एक दूसरी के दुखदर्द में बात करते हैं और एक दूसरी को सानबुती से बात करते हैं मिलते हैं जुलते हैं और एक दूसरे के चेरे को देखे खुश होते हैं ये सफलता है बच्चे खुश होते हैं आज के समय हम कह सकते हैं कि हर एक सहर के अंदर हमारा कोई ना कोई संगी है थोड़ समय बाद हम ये कह पाएंगे कि हमारा हर गाओं में कोई ना कोई समर्संगी है और क्या चाहिए हमको जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे जीते जाएंगे यही मंत्र है हमने कौन सा राजस्ता के लिए काम कर रहे हैं राजस्ता तो पीछे पीछ आ जाती है जब लोग जुड़ जाते हैं तो राजस्ता खुद कहती है मुझे भी साथ ले चलो आपकी एक्षा है आप लेना चाओ लेना नहीं लेना चाओ मत देना रास्ता खुला हुआ है किसी भी संग को मना नहीं किया हुआ है जो राजनीती में जाना चाहिए जा सकता है पर संग नहीं जाएगा यह बता दिया है क्योंकि संग पर्मानेंट बॉड़ी है यह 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 नहीं जाएगी पैसा भी पीछे-पीछे आता है पैसा कहता है ह उनको भी साथ ले लो जिसको पैसा पकड़ना हो बिजिनस में चले जाना पर रास्ता संग से जाएगा पीछे पीछे आते हैं सारी यूनिविश्टी कॉलिज जिस यूनिविस्टी में चाओ उसमें एडिमिलन लेो हर चीज पीछे पीछे आती है अगर आप इक हटे हो के चलत तो देखता हुए तो परच्चाएं भी साष्च छोड़ोगीth सलीए अकेलिए लिए पाइल और यहा किसे जोड़ोगे सितंबर कल जोच गाएगा दस दन सिस्ट गएकि रहें यह हुआ कि सितंबर तक सब लोग अपने अपने परवारों के रिजदारों का ख़चा ग्यार we creative की संगती हमारी जो इस वह जो टाइटल है उसमें सभी ब्द्धी जी भी आने हैं यानि बांसिप की अपने पुराने जने लोग के वह bाराना Baptist के लौ़ है चाए बच्च है तो आने का खर्चा जमा करासर तो सब आपका अपना खुड का होता है चोंकि संग पैसा लेता नहीं पर आप जब आओगे जाओगे उसका अंतियाम करोगे तो उसका तो पैसा लगेगा तो शाड़े पर नाम लिखवाएं कि कितने लोगों का कौन कौन लेके आ रहा है सबसे पहले अपने परिवार के नाम लिखवाएं कि परिवार में कितने लोग हैं बड़े का 3.500 रुपए है जो 10 साल से 18 साल तक यंग है उसके आदे पैसे एक चोड़े पिस्तर रुपए है और 10 साल चोड़े बच्चों के पच्चिस रुपए माथ रहें अगर आप किसी का ज्यादा दे सकते हैं तो ज्यादा पैसा जमा करा दीजिए क्योंकि कोई व्यक्ति अगर अपना खर्चा नहीं दे पाएगा तो उसका वहाँ एड़ेस्ट हो जाएगा ताकि व्यक्ति को यह ना लगे कि वह आनी सकता तो आना तो सबी को है तो जितना जाए और वहां लिष्ट में एड हो जाए जितनी जल्दी हम जुडेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे तो जितनी जल्दी हम अपना नाम लिखवाएंगे उतनी जल्दी हम आगे की संगतियां और अच्छी कर पाएंगे आपने कहा कि मैं तो पहुंच जाओंगा पहुंच जा आगे और हलवाई के पास खाना नहीं हुआ फिर आपको गए इंतियाम नहीं हुआ हम आए तो ऐसा हुआ तो इंतियाम में खराब होगी इसमें सारी चीज़ें तरीके से होती है पहले से होती है तो आप अपनी जुम्मदारी समझते हुए जितना जल्दी हो सके तीस सेप्टमबर से पहले पहले दो हजार लोगों का कम से कम खर्चा जमा हो जाना चाहिए तो अभी मेरे खाल में धाई सो लोगों खर्चा जमा हुआ है और बाकी लोग का खर्चा आना है तो आप अपना और अपने परवार का खर्चा जमा करा दें और जितनी जल्दी हो सक तो मां रोज आइसे होगा और और Kब तक कड़ा आप लड़ते रोगे कहा लड़ोगे और कितने-कितनों से लड़ोगे और अगर लड़ना ही होता तो इतने सारे मंदर यह जुड़िसी वाले लोग हैं या जो यह बिरुकेट लोग हैं या जो और भी जो सिस्टम हैं वो सारे सारे उनके लिए काम करते हैं जो लोग इखटे होते हैं मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई इतराज हो या किसी को कोई परिशानी हुई हो तो मैं संग से माफी चाहता ह गुप्स कर दो सादु हमें आपकर दो सादु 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 सादु. आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उनी की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तूतियं पी धम्मं मर्सर्णु गच्छानू तूतियं पी धम्मं सर्णं गच्छानू तूतियं पी संगं सर्णं गच्छानू तूतियं पी संगं सर्णं गच्छानू ततियं पी बुद्धम सर्मां गच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्मां गच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्मां गच्छामी